द्माश्का रिक्षू स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान परिक्षाप्रस में कैसे हैं सभी और कैसे चल लिए आप सभी के तेयारी अभी देखा जाए तो उत्तरप्रदिस पुलिस भलती बोर्ड की तरफ से एक नोटिस की तरह क्या वो अपने जो ट् पता दू कि यह सारे चीजे काम की तेजी आई क्यूंकि अभी 6 जुलाई को मतलब की बीते दिन 6 जुलाई को उससे पहले मैंने आपको बता दिया था UPSI ASI की जो वेकंसी ती उसकी लिए न्युक्ति आदेस न्युक्ति पत्र ने जो मुख्यमंत्री जी आपको आवंटित क आएंगे तो उनसे कोशिन पूचिकर कोशिन में कुछना कुछ उन्हें जवाब देना होता है जो आपको यहां पर 62,424 पद के लिए यहां पर इन्होंने बताया है हाला कि यह बिल्कुल सही है इसमें कोई भी ख़वर जूटी नहीं है कि 62,424 पद नहीं है अब यह 62,424 मे प्रस्तावित है इन्होंने एक चीज अलग से कहा है कि जिसे कंप्यूटर ऑपरेटर का देखो तो 927,927 पद केंप्यूटर ऑपरेटर यह पिछले दो शाल से आ रही है 2 साल से पहले अधियाचन, 7500 का था फिर अधियाचन 800 का आया और 800 के अधियाचन आने के बाद अब यह क्या कर रहा है अभी तक की सबसे बड़ी भलती किसी विराजुमें no doubt कि आपका constable का सबसे बड़ी भलती हो सकती है लेकि सबसे बड़ी बात है कब आएगी ये भी तो आपका चांस है हर बार आप टेंडर निकालते हो और हर बार आप क्या कहते हो कि अभी टेंडर में कोई भी हमें company नहीं मि बात करो दोनों का जो सबसे डारेक्ट विलेशन होता है वो पुलीस भलती बोड़ और सिच्छ भलती दो ही होती है ठीक है इसके बाद यह यूपी ट्रीपलसी हो गया यूपी पीसी हो गया इन सब तो बहुत ज़्यदा राज पे सासन पे फरक नहीं पड़ता है इनमें वे कोई नहीं होगा यह कहते हुए सब मुझे थोड़ा सा गंदा लगता है बट हर बार वो फोकस में रहना चाहते हैं कि हमने यह करवाया जैसे मैं बता दू कि उत्तरप्रदिस पुलिस भलती बोर्ड कर जो घाट में हुआ था यह कब इस्टेबिस्ट वाता 2008 में हो था 2008 के प थिजबन कितने पदोपे कर दिया 6 साल में 5 लाख की सरकारी नुकरी यह ईगी जीवो लन है ऐसा नहीं है कि आपने 6 साल में पांच लाख की सरकारी नुकरी दे देए वही आप ऐसे समझो 2012 2013 2010 से पहले कितने लोग कॉंपीटिशन में होते थे कितने लोग competition में होते थे तैयारी पुलिस की बात करूँ या किसी भी सरकारी नौकरी की बात करूँ इतना cringe नहीं था और जैसे जैसे समय बीटता जा रहा है वैसे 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 बिरुजगारी दर बढ़ती जा रही है उसकी कारण से सरकारी नौकरी की तरफ लोग ज्यादा आ यहाँ जी तो कोई भी सरकार होगी जाँ सरकार की बात नहीं कर रहा हूँ योगी जी कोई भी मुक्य मन्त्री इस सटेप कोई में ज fiquei रहे सकते हो कोई भी होग छीज दोको vara चता है तो मेरा आप से उतना कोस्छन रहता है कि अगर सारी चीजे पाघ्ल असे होती है तो बहुत सारी कीनिर दोसाधर representative को एक एक्जाम डेट का आपका यहाँ पे कुछ भी अता पता नहीं है उसके बाद हम किसकी बात करें हम बाती कंसाला जो अधकारी उनकी बात करें या फिर और भी जितने भी पद हैं यहाँ पे आप देख लो कि कितने पदों के इन्होंने बोला है यहाँ पर कॉंस्टेबल की बात किया यहाँ पर उबनेक्ष्यम वालब SI की बात किया है 2430 रेडियो संबर्ग में बात किया है तो इन सब को जोड़े रहे हो अगर हमने कराया तो इक कटिंग में यह भी लिखाया है कि तैसिलदार SDM समय कई पद्रिक्ट फर्यादी मायोज फिर यह क्या है अगर मतलब जो भी ऐसे लोग हैं जो कहीं सरकारी भाग में कारे कर रहे हैं उनसे अगर आप पूंचोगे ना उनके डिपार्टमें में पलू समय यह है और उसके बाद भी इतने पद्रिक्ट होने के बाद भी आप परीक्षा क्यों नहीं करवा रहे हो और बहुत सारे बच्चे जो कहीं न कहीं जॉब कर रहे होंगे वो कमेंट में मुझे बताएं पस इतना कमेंट में कर दीजे कि आपके सक्षन में आपके वह आपको conclude करूं सारी चीजे, तो अभी तक जितना इनको समय लेना था ले ले, अब देखना कितनी तेजी से सारी चीजे होनी है, क्योंकि 2024 में ही आपका क्या है चुनाओ है, और 2024 में ही चुनाओ है, तो अब मुस्किल से 6 महीने भी नहीं बचे हैं, वस 2024 को आने में, इस 6 महीने में चीजे इतनी रफ्तार से होंगी, कि किसी को अंदाजा भी नहीं लगेगा, तो इस कारण से ये जो आया है, ये बता रहा है कि अब आपकी चहल कत्मी भरती बोर्ट में हो गई है, और जैसी मुझे नियूज रहती है, मैं कभी भी जब विडियो लेके आता हूं, तो मेर जुलाई के बाद से ही आपको सब कुछ देखने को मिल जाएगा, उसके बाद अगस्त सब्तम्बर में बहुत सारी चीजें आपको नए नए आवेदर, नए नए टेंडर, नए नए चीजें आपको देखने को मिलेगी, और दूतीन एक्जाम की परिक्षा तिथी भी देख काठिया कर दिया था, तभी से हमने इसका कॉंबो बैच कर दिया था, क्योंकि पता था कि इतनी जल्दी नहीं आनी है, तो बच्चे को मिलियों फीस में थावा थावा पड़ता रहे, जब आएंगी तो मैं टार्गेट बैच आपका अलग से दूँगा, बट अभी आप लो सबसे पहले आपकी परिक्षा होगी, वह परिक्षा आपकी रेडियो ऑपरेटर की होगी, सबसे पहले जो परिक्षा होगी, वह रेडियो ऑपरेटर की परिक्षा होगी, जो सबसे पहला फॉर्म होगा, वह आपका क्या होगा, वह कंप्यूटर ऑपरेटर का होगा, यह ध् या फिर आपको बीस जुलाई इन दोरे में से कोई एक आपको देखने को मिल जाए तो अपनी तयारी बिल्कु से आप स्टार्ट कर दीजे बाकि रेडियो बेटा का बैक चल लाए इसमें से बहुत सारे बच्चों का साइंस का डिमांड रहता है तो मैं आपको इतना बता दे क्रम स्टरी वाले पार्ट के लिए इंपउर्टन है यह आपका लेडियो ओपरेटर में भी वा सारे हुए आपके आफ सारे ऐसक्टि लेके होगा उन परिक्षाव को हम जादा ध्यार नेंगे तो आठ पीम पे अब आपको थोड़ा सा अगले मेंडे से आपको यूट्यूब पे लग जाएगी निशनल क्लास रहेंगी एम सीक्व रहेंगी इसे मैं आपको खुदी कवर कराऊंगा बाकि जो भी हमसे हो सकता है व मैं आपको आपकी मदद के लिए पूरे टीम के साथ लेके खड़ा रहा हूंगा अन्य आपकी कोई प्रिश्न रहे गाए हूं जो मैं ना बता पाया हूं तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे पूंश सकते हो एक बात कमेंट में मुझे जरूर बताना आप कि आप किस आपको जल्दी से जल्दी देने का प्रियास परूंगा फिर मिलता हूं बहुत-बहुत धन्यवास रवी का बहुत-बहुत आप चैनल पर नहीं हों चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा धन्यवास रवी का